सपोर्ट मिल रहा है जो लोग बारत को आगे बढ़ने से रोकना चाहते हैं वो इन दिनों कॉंग्रेस के सबसे करीबी दोस्त हैं इसलिए समय एक होने का है हमारी एकता ही देश को बचाएगी बाई और बेहनों मैं बारत्तर के लोगों को कॉंग्रेस की एक और कर्तुत बतान और देखिए दुक की बात इस ड्रॉज रेकेड ka मुख्य सरगना कौं निकला कॉंग्रेस का एक नेता उसका मुख्य सरगना निकला कॉंग्रेस युवाओं को नशे की लत्वें थकेर कर उस पैसे से चुनाव लड़ना और जीतना चाहती है। हमें इस खत्रे से सावधान लहना है और दूसरों को भी सावधान करना है हमें साथ मिलकर ये लड़ाई जीतनी होगी साथियों आज हमारी सरकार का हर निड़ा है हर निती विक्सित भारत को समर्पित है और विक्सित भारत का बहुत बड़ा आदार हमारे किसान है किसानों को स सब्सक्ता बनाडी की जिसा में आज कई बड़े कदम उठाए गए हैं आज 9200 किसान उत्पात संग एप्यो देश को समर्पिट किये गए हैं अभी कृषी के लिए कई इंफ्रासेक्टर प्रजेक का भी लोकारपन हुआ हैं इन से कृषी पातों के स्टोरेग प्रोसेसिंग औ आज बढ़ाने में मदद करेंगे वैसे यहां महराश्ट में तो किसानों को एंडी सरकार में डबल फाइड़ा हो रहा है एकनाजी सिंदे की सरकार ने किसानों का बिजली बिल भी जीरो कर दिया है आम चांशेथ करना वीजेचे बिल मिलता है त्यावर सुन्य लेले आने न साथियों महराश्ट के किसानों ने वीदर्प के किसानों ने कई दसकों तक बड़े संकटों का सामना किया है कॉंग्रेस और उसके साथियों की सरकारों ने किसानों को बदहाल और गरिब बनाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी थी यहाँ जब तक महा अगाड़ी की सरकार थी उसके दो ही एजंडे थे पहला किसानों से जुड़ी परियोजनाओं को ठप करना दूसरा इन परियोजनाओं के पैसे में प्रस्फाचार करना हम केंद्र से माहराच्छा के किसानों के लिए पैसा भेचते थे लेकिन महागाड़ी सरकार उसमें बंदर बाढ़ करके खा जाती थे कॉंग्रेस ने हमाइसा किसानों का जीवन मुश्किल बनाया है वो आज भी वही पुराना खेल खेल रही है इसलिए कॉंग्रेस को पी-म किसान सम्मान निदी योजना पसंद नहीं आती है कॉंग्रेस योजना का मजाख उडाती है किसानों को मिल रहे हैं पैसों का विरोध करती है क्योंकि किसानों के खातों में जा रहे हैं पैसों से उनको जो कमाई करनी चाहिए, उनको जो कटकी करनी चाहिए, प्रसाचार करना चाहिए, उसका अवसर नहीं रहा है आज पड़ोसी राज कनाटका को देखिए जैसे महारास्ट में महायुति सरकार किसान सम्मान निति के साथ अलग से पैसे देती हैं ऐसे ही कनाटका में बीजेपी सरकार देती थी यहां कनाटका के मेरे कई मंजारिया परिवार यहां आये हुए है लेकिन जैसे ही कनाटका में कॉंग्रेस के सरकार आई उन्होंने वो पैसा देना बंद कर दिया वहां की कई सिंचाई परियोजनाओं से राज सरकार ने मुँ फेर लिया कनाटका में कॉंग्रेस दे बीच की किमते भी बढ़ा दी हर चुनाओ से पहले कर्ज माफी का जूठा बादा कॉंग्रेस का पसंद दिदा हतकंडा है तिलंगरा में ये लोग कर्ज माफी का बादा करके सत्ता में आए लेकिन सरकार बंदे के बाद इतना समय गुजर गया अब किसान कुछ पूछ रहे हैं कि उनका कर्ज माफ क्यों नहीं हुआ बाद यो और बेहनों हमें भूलना नहीं है महारास्त्र में भी कॉंग्रेस और महागाडी सरकार ने सिंचाई से जुड़े कितने कामों को रोख कर रखा था जब NDA सरकार आई उसने इस दिशा में तेजी से काम किया महारास्त्र सरकार ने वेन गंगा नल गंगा नदियों को लिंक करने की योजना को मंजूरी दिये है करीम 90,000 करोर पे कि इस परियोजना से अमराबती, यवतमार, अकोला, बुल्डाना, वाशीम, नाकपूर और वर्धा में पानी की कमी को दूर होगी महारास्त्र की सरकार कपास और स्वायविन की खेटी करने वाले किसानों को आर्थिक मदद भी दे रही है किसानों के खातों में कपास और स्वायविन के लिए दत्त सजार पे दिये जा रहे हैं हाली में अमराबती के टेक्सलाइल पार का सला नयाद भी किया गया आगे बढ़ाने का भियान मजबूती से चलता रहेगा, मुझे विश्वास है, आप सब अपना आशिरवाद बनाए रहेगे, हम सब साथ मिलकर विक्षित महरास्त्र, विक्षित भारत के सपने को पुरा करेंगे, इसी कामना के साथ मैं एक फिर बार, एक बार फिर हमारे किसा साथियों और मेरे मन्जरा समाज के सब भाई बेनों को बहुत बहुत बदाए